नमस्कार, आप देख रहे हैं news India, आपके साथ मैं हूं चारुल शर्मा। आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि आज बजट पेश होना है। छठी बार वित्त मंत्री nirmala sitharaman बजट पेश करेंगी और ये सीधी तस्वीरें भी देखिए आपको दिखाई जा रही हैं क्योंकि आज 11 बजे बजट पेश किया जाना है और उससे पहले कैबिनेट बैठक भी रखी गई है। बड़ी खबर आपको बताई जा रही है, वित्त मंत्री nirmala sitharaman संसद पहुंच चुकी हैं और 11 बजे देखिए बजट पेश किया जाना है।
तो देखिए इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी, संसद पहुंची वित्त मंत्री nirmala sitharaman और कुछ ही देर में सदन के पटल पर बजट रखा जाएगा। पेपरलेस बजट हर बार की तरह इस बार भी होगा और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में दूसरी बार जो आखिरी बजट है वो पेश करेंगे, क्योंकि दूसरा कार्यकाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। और साथ ही वित्त मंत्री nirmala sitharaman छठी बार बजट पेश करेंगी। इस बार की बजट से सबको उम्मीद है युवाओं के लिए क्या खास होगा, जो रोजगार चाहते हैं उनके लिए क्या खास होगा, बेरोजगारों के लिए क्या महत्वपूर्ण फैसले लिए जा सकते हैं, महिलाओं का उत्थान कैसे होगा और जन-जन का विकास कैसे होगा, इस पर भी निगाहें टिकी हुई हैं। देखिए ठीक 11 बजे का वो समय होगा जब वित्त मंत्री nirmala sitharaman बजट पेश करेंगी, लेकिन उससे पहले 10 बजे का समय निर्धारित किया गया है। एक बैठक होगी, बैठक में तमाम चर्चा की जाएगी, ले-, लेकिन उससे पहले जो तस्वीरें हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं। वित्त मंत्री nirmala sitharaman के हाथ में जो ये लाल रंग का बैग आप देख रहे हैं, इसी में है वो पिटारा जो खुलते ही लोगों को राहत या फिर लोगों के लिए आफत, ये तय करेगा।
बिल्कुल देखिए इसे वो साथ लेकर चल रही हैं और बतौर वित्त मंत्री अगर हम देखें तो 5 बार पूर्ण बजट तो पेश कर चुकी हैं nirmala sitharaman, लेकिन पहली बार अंतरिम बजट पेश कर रही है। मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का ये अंतरिम बजट है। लेकिन क्या प्रधानमंत्री जिस तरह से लगातार कहते रहे हैं कि मेरे लिए इस देश में सिर्फ 4 वर्ग है, जी वाई ए एन, यानी
प्रोजेक्ट्स हैं या बाकी जो बिग चेट प्रोजेक्ट्स हैं सरकार के जो चल रहे हैं डेवलपमेंट के नाम पे, उस पर कितना इन्वेस्ट कर पाएंगे, उस पर सरकार कहीं ना कहीं
इंफ्रा, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काफ़ी, काफ़ी, अ, प्रावधान हुआ है अ-, अ-, अगले बजट में भी और, अ, चल रहा है। और, अ, रेवेन्यू देखा, डेफिसिट की बात करते हो आप तो, अ, जीएसटी कलेक्शन जनवरी का एक लाख सेवेंटी टू थाउजेंड करोड़ है और that itself is a good sign कि, अ, डे-, डेफिसिट अगर इससे भी प्रावधान कर सकती है, अ, सरकार, सो सरकार के पास, अ, उप-, उप-, उपलब्ध है।
Really, I mean, repeat like this, I mean, there would be some intervention to ensure that everything KYC and others are on a technology platform on real-time basis. eKYC would be more and more emphasized. So compliance part would also play a key role.
And in general, of course, I mean, as an Indian, I do expect to see a lot more initiatives on the labor part, because in the recent uh, labor participation force,
चलिए ठीक है, हमारे साथ हमारे गेस्ट का पैनल भी लगातार जुड़ा हुआ है, चर्चा करेंगे, बातचीत करेंगे। हमारे साथ फिलहाल मौजूद हैं राजेंद्र यादव जी, अध्यक्ष हैं भारतीय किसान संगठन के, निपुण आलम बायन है हमारे साथ, आर्थिक मामलों के जानकार हैं, ले कर्नल जे एस सोडी हमारे साथ है रक्षा क्षेत्र के। आप सभी का सबसे पहले तो मैं स्वागत करना चाहूंगी News India के इस बड़े प्लेटफॉर्म पर, और शुरुआत आपके साथ राजेंद्र जी, क्योंकि किसानों को काफी उम्मीद होती है और कहा भी जाता है कि बजट के जरिए लोगों को फायदा हो, लोगों के हित की बात हो, इसकी चर्चा हो, वही बजट होता है। क्या लगता है इस बार का जो ये अंतरिम बजट है, क्या किसानों के लिए राहत लेकर आएगा?
बिल्कुल उम्मीद यही करी जा रही है कि राहत भरा बजट होगा, क्योंकि चुनाव है, चुनाव के, के दौर में अगर किसानों को राहत ना दी गई तो फिर खेल भी और हो सकता है।
हम्म। हम्म।
ये आप भी जानते हैं और सरकार भी जानते हैं और किसान भी जानते हैं।
बिल्कुल।
तो किसानों को खुश करने की पूरी नीति क्या कहते हैं सरकार लेके आएगी और किसान देख रहा है कि उसका सम्मान निधि बढ़ेगी, उसको जो फसल की क्या कहते हैं रेट है वो बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा।
हम्म। हम्म।
ये बहुत सारी चीज़ें किसान बिल्कुल आस लगाए हुए बैठा है। और आज देश का किसान जो है वो देख रहा है सरकार की तरफ कि किसानों को कितना वरीयता दी जाती है।
हम्म।
और पिछले बजट में जो जो स्कीमें सरकार लाई थी उस पर कुछ कुछ को धरातल पर लाने की कोशिश सरकार ने करी थी, कुछ जो है अभी हवा में ही है।
हम्म।
तो उम्मीद करेंगे कि जो ये बजट आए वो साथ के साथ धरातल पर भी आए, ऐसा ना रहे कि हवा में ही रह जाए, क्योंकि सरकार से जो उम्मीद लगाए बैठे थे पूरा एक साल हम लोग देखते हैं कि हाँ किसान हम सरकार हमारे लिए क्या कर, क्या कर रही है।
हम्म। हम्म।
और फिर अपने अधिकार के लिए हम लोग फिर इधर उधर भागते रहते हैं, फिर रहते हैं, फिर अगले साल के बजट में हम लोग देखते हैं कि ना जाने सरकार इस बार हमारे लिए कुछ कुछ खोले। तो ये तो हम लोगों के लिए विशेष बजट हम कह सकते हैं कि विशेष बजट है, क्योंकि चुनाव से बिल्कुल पहले का बजट है, तो सरकार जरूर ध्यान रखेगी, क्योंकि पचासी परसेंट की जो आबादी है वो देश की किसानों की है, तो जाहिर सी बात है किसान बिल्कुल खुश होंगे इस बजट से।
मैं एक सवाल निपुण जी आपके पास आना चाहूंगी, क्योंकि आप आर्थिक मामलों के जानकार हैं। मैं आपसे ये समझना चाहूंगी कि जिस तरह से एक लक्ष्य लेकर चल रहे हैं हम दो तक भारत को विकसित बनाने के लिए और पांच ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी बनाने के लिए, अगर हम आज देखें जो ग्रोथ रेट चल रहा है हमारा, क्या उस हिसाब से भारत सही ट्रैक पर चल रहा है?
देखिए बिल्कुल, मैं ये कहूँगा, देखिए अगर आप देखें इस सरकार का, मोदी सरकार का, चाहे वो पॉइंट वन की बात करें हम दो की बात करें, दोनों को आप देखें तो जो पूंजीगत व्यय है, यानी कि जो हमारा एक विकास में उसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हुआ है। बजट को हम देखते हैं तो हम दो भागों में उसको बांटते हैं, एक तो राजस्व व्यय होता है, एक आपका पूंजीगत व्यय होता है। तो पूंजीगत व्यय जो होता है ये भविष्य के लिए होता है, विकास के लिए होता है, डेवलपमेंट के लिए होता है। और देखिए आपका सरकार का जो पूरा फोकस है वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के ऊपर है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जैसे ही आपका क्या होगा, बढ़ेगा।
What is your expectations regarding
They will try to hoodwink the people of India.
Any demand? Any demand? Are you looking?
चलिए आप अपना जवाब पूरा कर सकते हैं।
जी, बहुत सारे प्रोडक्शन सेक्टर में हम देखें तो बहुत ज़्यादा भारत सरकार क्या कर रही है, काम कर रही है, भारत तरक्की करने लगा है। इससे दो तीन फायदे, देखिए, एक तो रोज़गार की समस्या जो है, बेरोज़गारी की समस्या वो दूर होगी। दूसरा क्या होगा कि हमारे यहाँ प्रोडक्शन बढ़ेगा तो उसको हम एक्सपोर्ट करेंगे। तो जो एक टारगेट है गवर्नमेंट का कि हम अपने आप को लेके चल रहे हैं कि हम एक विकसित भारत बना देंगे, एक विकसित देश बना देंगे, तो मुझे लगता है उसकी ओर जा रहे हैं। लेकिन दो तीन चीज़ें मैं कहूँगा ज़रूर कि जैसे पिछली बार मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए दो लाख करोड़ का बजट आवंटित किया था, लेकिन मात्र उसमें से केवल दो परसेंट ही पैसा गवर्नमेंट ने अब तक दिया है, यानी कि बाकी 98 परसेंट केवल अभी क्या है, हवाओं में, जिसको आप बोलते हैं इन भाषा में, तो वो हवाओं में है, जबकि वो पूरा दिया जाना चाहिए था। और दूसरा मैं यहाँ पे कहूँगा कि देखिए, अब तक जो गवर्नमेंट का फोकस है वो आपका पूरा पूरा ऑर्गेनाइज सेक्टर की ओर है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर की ओर नहीं है। जबकि भारत में जो ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज सेक्टर है वो करीब 94 परसेंट है।
हम्म।
तो फोकस होना चाहिए था कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर पर भी ध्यान देना चाहिए था।
हम्म।
इससे रियलिटी में ज़मीनी स्तर पर क्या होता, गरीबी दूर होती और जो भारत सरकार का लक्ष्य है समावेशी विकास, वो पूरा होता।
हम्म। हाँ। जी ठीक है जय सोढी जी, वाकई देखिए जो आ, कहना था इनका ये बिल्कुल सही है कि अनऑर्गेनाइज जो सेक्टर्स हैं उस पर फोकस सरकार का ज्यादा नहीं है। तो क्या ये समझा जाए कि इस बार का जो बजट होगा चुनाव से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कोशिश ये होगी, क्योंकि देखिए अगर देश का विकास होना है, राष्ट्र का विकास होना है।
पूजा सोढ़ी साहब अभी हमारे साथ जुड़ नहीं पाए हैं। मैं अजय जी मैं आपके पास आती हूँ, इतने सोढ़ी साहब हमारे साथ जुड़ते हैं।
ठीक है। हम्म।
मैं ये समझना चाहूंगी कि बढ़ती हुई महंगाई पर सरकार को किस कदर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि देखिए हमारा देश ऐसा है जहां पर खपत ज्यादा होती है, ऐसे में खपत ज्यादा है लेकिन महंगाई जो बढ़ रही है उसने रोजमर्रा की जिंदगी से आम जनता की काफी चीजों को दूर कर दिया है।
हम्म।
ऐसे में क्योंकि आप अकाउंट्स बनाते हैं, मेंटेन करते हैं, आपको क्या लगता है कौन से माइनर पॉइंट्स है जिन पर ध्यान देने की जरूरत है?
हम्म।
देखिए, महंगाई दो तरह की महंगाई होती है मेरे हिसाब से। तो एक महंगाई है जो कि हमारे इंटरनल कारणों से, आंतरिक कारण उसकी वजह से हमारी महंगाई बढ़ती है। और दूसरा कारण जो है, अच्छा जो इंटर आंतरिक कारण है इसको हम कंट्रोल अपने आप कर सकते हैं। और दूसरा कारण है जो कि हमारे बाहरी कारणों से, आप देखेंगे कि 2020 में जब कोविड आया पहली बार, तो पूरी विश्व की अर्थव्यवस्था, सप्लाई चेन मैनेजमेंट, ये सारा डिस्टर्ब हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके दो साल के अंदर आपका ये रसिया एंड यूक्रेन वार हो गया। उसके अगले साल आप देखें तो इसराइल और हमास के बीच में वार। ये सारा क्या है कि कच्चे तेल, कच्चा तेल जो है ये हमारी इकोनॉमी में 85 परसेंट कच्चे तेल को हम इंपोर्ट करते हैं।
हम्म।
तो अगर ये कच्चा तेल साठ और बासठ डॉलर से बढ़कर के एक सौ चालीस डॉलर तक पहुंच गया था, और इसके वजह से आप भी देखेंगे पिछले एक महीने से जो रेड सी में जो अटैक्स हो रहे हैं उसकी वजह से सीज को क्या है कि वो स्यूज कनाल छोड़ के पूरा साउथ अफ्रीका घूमते हुए आना पड़ता है। तो उससे क्या है कि हमारी सारी कॉस्ट बढ़ रही है।
हम्म।
इस कॉस्ट से क्या होगा, इसका अगेन एक इन्फ्लेशन पर फर्क पड़ने वाला है। लेकिन जहां तक हम अब भारत की बात करेंगे तो भारत में आज भी जो इन्फ्लेशन रेट है वो पाँच से साढ़े पाँच परसेंट के आसपास है।
हम्म।
वो अगर आप पूरे विश्व को कंपेयर करेंगे तो ये बहुत अंडर कंट्रोल किया हुआ है।
ठीक है, हमारे साथ आनंद भी जुड़ गए।
जहाँ हाँ जी।
आनंद, देखिए आज बजट पेश होना है, कुछ ही देर में ठीक 11 बजे सदन के पटल पर बजट रख दिया जाएगा। हर एक वर्ग को उम्मीद है और हर एक वर्ग ये चाहता है कि इस बार उन्हें राहत मिले। क्या चुनाव से पहले का ये बजट सरकार को राहत और सरकार से आम जनता को राहत दिला पाएगी?
जी बिल्कुल, अगर बजट की बात की जाए तो मोदी सरकार का आखिरी InterimBudget है और अंतरिम बजट कहीं ना कहीं इस चीज को आपको देखने को भी मिलेगा।
हम्म।
इस चुनाव के जैसे ही बजट होता है, बजट के बाद सरकार चुनाव में जाएगी तो तमाम तस्दीकें, यानी जो बजट होगा कहीं ना कहीं उसकी रूपरेखा चुनाव में सीधे जाने को लेकर दिखेंगी। वो तमाम सेक्टर जो कहीं ना कहीं भारत की बुनियाद यानी बैकबोन को मजबूत करते हैं, उन सेक्टरों में सरकार ज्यादा निवेश करेगी। अगर बात की जाए road transport and highways, BRO border road organisation जो कि डिफेंस सेक्टर है, और तमाम वो सेक्टर जो कहीं ना कहीं भारत की विकास को गति देते हैं, उसमें सीधा असर सरकार सीधे देखेगी और कहीं ना कहीं उनके बजट में बढ़ाने को लेकर लगातार सरकार मांग कर रही थी और लगातार बढ़ा भी रही है। और, और अगर बात की जाए बैकबोन के साथ साथ वो सेक्टर जो सीधे कहीं ना कहीं लोगों को छूता है, यानी रूरल डेवलपमेंट, तो ऐसी तमाम योजनाओं को लेकर सरकार नई रूपरेखा के साथ आएगी और कहीं ना कहीं उनके बजट को बढ़ाया जाएगा, जिससे वो चीजें जो कि व्यक्ति अंतिम छोर पर बैठा हुआ है उसको भी छुआ जा सके।
हम्म।
और सरकार कुछ इस इस कदर बजट को बना रही है कि तमाम कि चुनाव में जब उतरे तो ये तमाम चीजें उनको बताएगी कि कई सालों से सरकार ने इनकम टैक्स नहीं बढ़ा।
बिल्कुल, कोशिशें तो तमाम की जा रही हैं। लौटेंगे आनंद आपके पास। राजेंद्र यादव जी, मैं आपसे समझना चाहूंगी क्योंकि आप किसानों का जो समूह है उसको यहाँ पर प्रेजेंट कर रहे हैं, भारतीय किसान संगठन से आते हैं। जब हम किसानों की बात करते हैं तो प्रधानमंत्री लगातार कहते हैं कि किसानों के विकास पर उनका पूरा ध्यान है, तो किसानों को विकास भी करना है, उनका उनका काम जो है वो अच्छा भी रहे, उन्हें अच्छी खासी बचत भी हो, लेकिन इसके साथ साथ जब टेक्नोलॉजी की बात करते हैं उसमें किसानों के नजरिए से देखा जाए तो क्या लगता है कि कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं जिन पर अभी भी काम करने की जरूरत है और जो आप चाहते हैं कि इस बजट में हो?
देखिए, अभी जो देश की बात करने लगे, जो देश का जो किसान है, जो बिल्कुल निचले तबके का किसान है, वो बिल्कुल जो अपनी वही परंपरागत खेती से लगा हुआ है। वो जो टेक्निकल हम बात करने लगे हैं, जो उपकरणों की बात करने लगे, वो उपकरण अभी उन, उन, उनकी पहुंच से बिल्कुल दूर है। सरकार को बिल्कुल इस तरीके का एक अलग से बजट बनाना चाहिए कि बिल्कुल गांव, क्योंकि हम लोगों ने पीछे भी यही बात रखी थी, सरकार ने भी पिछले बजट में यही बात रखी थी कि हम गांवों का समूह बनाकर, अगर गांवों का समूह बनाया जाए और उनके लिए दस गांवों के लिए, बीस गांवों के लिए कुछ मशीनरी उपलब्ध करा दी जाए, जिससे किसान जो है वहाँ से किराए पर या तो एक फिक्स किराया कर दिया जाए या फिर एक इस तरीके की योजना ला दी जाए कि जिससे वो अपना काम निकाल के मशीनरी को वहाँ तक छोड़ दें, तो वो बहुत बड़ी चीज़ अपने आप में हो जाएगी। और नहीं तो फिर किसान क्या है, फिर किसान अपना वही अपना अपनी उस पुराने ढर्रे वाली खेती पर चलता रहेगा, किसान को कोई विशेष लाभ मिलेगा नहीं। क्योंकि पीछे माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी कहा था कि भाई किसान की आय दुगनी करेंगे, वो भी एक फॉर्मूला जो रह गया था वो भी धरातल पर आज तक नहीं आया। किसान देख रहा है कि भाई दो
नहीं, अच्छा, एमएसपी को लेकर हमने देखा कि किसानों ने प्रदर्शन किया, सालों डटे रहे थे बॉर्डर्स पर, और ये एक ऐसा मुद्दा है जो लगातार उठ उठकर बार बार आ रहा है, तो इसको लेकर आपकी क्या आ, मतलब क्या इच्छाएं हैं, क्या उम्मीदें हैं आज वित्त मंत्री से?
देखिए, जो मैं आपको बताऊं, आंदोलन की बात करते हैं, वो तेरह महीने का आंदोलन रहा था, वो तीन बिल के विरोध में रहा था, साथ में एमएसपी एमएसपी की मांग हम लोग कर रहे थे, तो ना बिल तो वापस हो गए थे, लेकिन एमएसपी पर आज तक भी सरकार ने कमेटी नहीं बनाई है।
जी।
सरकार से कई बार वार्ता बीच में हो ली है, कई बार आंदोलन की भी धमकी किसानों की तरफ से आ गई है, लेकिन वो एमएसपी पर सरकार बात करने के लिए अभी भी तैयार नहीं है, क्योंकि उस एमएसपी की मांग और उसी उसी कानून के उस नीचे जो दब गए हैं, वो दो हज़ार किसानों की आय जो दुगनी करने वाला जो फॉर्मूला था वो उसी उसी बीच में दब गया है। ना तो किसान की आय दुगनी करने की बात करी है, ना फिर एमएसपी की बात करी है। हम लोग सिर्फ सरकार से यही देख रहे हैं कि भाई किसानों के लिए जो एमएसपी है, एमएसपी लागू की जाए और फसलों के जो रेट हैं वो बढ़ाए भी जाए।
देखिए, हमारे साथ निपुण आलम जी हैं, उनका रुख करना चाहूंगी मैं।
वो नए गेस्ट नहीं है।
निपुण जी, क्या लगता है इस बार का जो ये बजट है, इस बार के बजट में कौन से वो तीन बड़े फैसले हो सकते हैं जो सरकार ले सकती है, और अगर सरकार को वो फैसले लेने हैं तो उस पर किस तरह से काम किया जाए? देखिए, क्योंकि जब भी बजट पेश किया जाता है सबसे बड़ी समस्या और सबसे बड़ी मांग जो आम जनता की होती है वो ये कि एक तो महंगाई कम हो, दूसरा ये कि जीएसटी पर थोड़ा सरकार विचार करे और कुछ राहत दे, तीसरा ये कि महिलाओं और किसानों को भी राहत मिलनी चाहिए। लेकिन जिस तरह से कुछ देर पहले मेरी सहयोगी चारुल भी जिक्र कर रही थी कि अगर हम बात करें अभी किचन की तो बहुत सी चीजें जो है वो गायब हो चुकी है किचन से महंगाई के कारण।
देखिए, बिल्कुल सही बात है। और सरकार का अगर हम बात करते हैं, देखिए अंतिम बजट है ये आपका, और जब InterimBudget हमारा होता है तो सरकार का पूरा फोकस इकोनॉमी के बजाय राजनीतिक रूप से ज़्यादा होता है, क्योंकि सीधा चुनाव होना है और अप्रैल में मुझे लगता है चुनाव का अपना कार्यक्रम शुरू हो जाएगा, मई में अपना फाइनल हो ही जाएगा।
हम्म।
तो अब दो महीने शेष रहते हैं, तो किसी भी तरीके से कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो या कोई भी नेता हो, इस मौके को चूकना नहीं चाहता। और किसान हैं, महिलाएँ हैं, आपने जैसा कहा बिल्कुल सही बात है, ये एक सीधा डायरेक्ट वोट है।
हम्म।
और अब देखें पिछली बार जब आपका महिला शक्ति अभिनंदन बिल लाया गया और लगातार आप रिपब्लिक परेड आप देखें तो महिलाओं की अगुवाई में सब चीज़ें हुई, लगातार आप देखें महिलाओं को आगे किया जा रहा है।
हाँ। जी। हम्म। हम्म।
तो जो एक हाउस वाइफ है या जो घर को चलाने वाली है, जिनको हम हाउस मेकर भी बोलते हैं, तो जो हाउस मेकर वो है उसको कैसे जोड़ा जाए, सीधा कनेक्ट किया जाए, तो मुझे लगता है कि इस बार के बजट में ये तो होगा ही होगा, किसानों को लेकर भी होगा और मजदूरों को लेकर भी।
जी। अच्छा निपुण जी, एक एक सवाल और मैं आपसे लेना चाहूँगी, लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है, पहले वो बड़ी खबर बता दें फिर आपकी ओर रुख करूँगी। और देखिए, क्योंकि कुछ ही देर में बजट पेश होना है और बजट पेश होने से पहले सभी टकटकी लगाए टेलीविजन को देख रहे हैं, सिर्फ इस उम्मीद में कि शायद इस अंतरिम बजट में सरकार आम लोगों को राहत दे, लेकिन क्या लोगों को राहत मिलेगी या नहीं, ये सबसे बड़ा सवाल है। और ठीक 11 बजे बजट पेश किया जाएगा वित्त मंत्री nirmala sitharaman की ओर से। और देखिए बड़ी खबर आ रही है, वो हम आपको बता दें कुछ ही देर में पेश होने वाला है बजट, लेकिन उससे पहले कैबिनेट की बैठक होगी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसमें मौजूद रहेंगे और साथ ही मंत्रियों की बैठक होनी है।
ये बैठक इस वक्त चल रही है पूजा, और इस बैठक में प्रधानमंत्री मौजूद हैं क्योंकि 10 बजे का समय था कैबिनेट बैठक का, और ये इसलिए भी जरूरी हो जाता है क्योंकि 11 बजे बजट पेश करना है, उससे पहले कैबिनेट की बैठक रखी गई है जिसमें खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये बड़ी खबर हम बता रहे हैं अपने दर्शकों को, 11 बजे बजट पेश होना है और उससे पहले ये कैबिनेट बैठक जिसमें खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद है, वित्त मंत्री इसमें है, क्योंकि अब से बस कुछ ही देर का इंतजार, ये मान लीजिए 45 मिनट बाकी है और उसके बाद अंतरिम बजट पेश करेंगी वित्त मंत्री nirmala sitharaman.
हाँ। हम्म।
बतौर वित्त मंत्री अगर हम देखें तो पहली बार अंतरिम बजट पेश कर रही है, इससे पहले 5 बार पूर्ण बजट पेश कर चुकी है। वित्त मंत्री ने
तो ठीक है, एक बार फिर से हमारे गेस्ट लगातार जुड़े हुए हैं। निपुण जी, जो मेरा हम्म।
गेस्ट पर जाने से पहले हमारे सहयोगी आनंद हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
ठीक है।
आनंद, कैबिनेट बैठक में आ, कहा जा सकता है कि प्रधानमंत्री मौजूद हैं, वित्त मंत्री भी मौजूद हैं और बजट पेश करने से पहले ये बैठक।
जी बिल्कुल, ये बैठक इसलिए अहम है कि जैसे ही बजट कैबिनेट से अप्रूव हो जाएगा, जो कि अभी इस वक्त nirmala sitharaman ने कैबिनेट के सामने इस बजट को रख दिया है, जैसे ही ये अप्रूव हो जाएगा इसके बाद ही इसको संसद के पटल पर रखा जाएगा। अगर आप तमाम कॉन्स्टिट्यूशनली बात की जाए तो कैबिनेट से अप्रूव होना इस बहुत जरूरी है, जिसके चलते कैबिनेट बैठक बुलाई गई है और उस बैठक में जैसे ही अप्रूव होता है उसके बजे उसके बाद लगभग 11 बजे के आसपास nirmala sitharaman संसद के पटल पर इसको रखेंगी और उसके बाद लगातार देश को कहीं ना कहीं जो वित्त यानी देश की नफ्स होती है उसको लेकर लगातार चीजें खोली जाएंगी कि कैसे बजट बनाया गया है, किसके लिए और कैसे लगातार चुनाव को देखते हुए किस किस योजनाओं में किस किस विभाग को किस किस मंत्रालय को कितना बजट दिया, लगातार चीजें साफ होने लगेंगी।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब तक इससे बड़ी अपडेट ये है कि बजट को कैबिनेट के सामने रख दिया गया है और कुछ देर बाद ही उम्मीद की जा सकती है कि इसको अप्रूवल भी मिल जाएगी। जी
ठीक है, निपुण जी, आपका रुख करते हुए देखिए, सवाल मेरा ये था, जब भी बात सरकार की ओर से बजट की आती है तो सरकार कई ऐसी जन कल्याणकारी योजनाएं हैं जिनके लिए राशि आवंटित करती हैं, लेकिन अगर उन योजनाओं की बात करें तो उसके लिए भी एक क्राइटेरिया जो है वो फिक्स किया गया है, लेकिन उस क्राइटेरिया के तहत बहुत कम लोग हैं जो उस योजना का लाभ ले पाते हैं और बाकी लोग शिकार हो जाते हैं महंगाई का। तो क्या सरकार को इस पर भी विचार करना चाहिए ताकि हर एक वर्ग का उत्थान हो, क्योंकि जो योजना का लाभ ले रहे हैं उन्हें तो फायदा हो गया, उज्ज्वला योजना के तहत उन्होंने तो गैस सिलेंडर सस्ते ले लिए, लेकिन बाकी लोगों को क्या, उनको क्या मिला? सिर्फ महंगाई।
बिल्कुल, देखिए बड़ा अच्छा आपने प्रश्न किया और देखिए क्या है, थोड़ा सा मैं इसको बताना चाहूँगा, थोड़ा डिटेल हल्का सा। देखिए जब बजट बनता है तो दो तरह के खर्चे होते हैं, राजस्व व्यय और आपका जो आपके पूंजीगत व्यय होते हैं।
हम्म।
इस सरकार का जो पूरा फोकस रहा पिछले दस साल में आप देखें तो पूंजीगत व्यय की ओर रहा। और ये आपने जो बात बोली कि एलपीजी सिलेंडर की बात करें, ये इसका प्रत्यक्ष रूप से प्रमाण है कि सब्सिडी खत्म कर दी गई।
हम्म। जी।
सब्सिडी खत्म करने का मकसद ये था कि जो पैसा वहाँ पे हम डालते हैं उसको डालने के बजाय हम उसको इंफ्रास्ट्रक्चर में डालें, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में डालें, वहाँ पर डालें।
हम्म।
तो इसमें यहाँ पर एक बड़ी बात ये थी कि जो गरीब हैं, गरीब हैं जिनको यहाँ वाकई में जिनकी परचेजिंग पावर कम है, उनको लेकर तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि उनको फ्री का सिलेंडर दिया, भरवाने में उनको काफ़ी सुविधाएं दी। लेकिन यहाँ पर आपने देखा होगा, गौर किया होगा कि गवर्नमेंट ने यह भी किया कि जो सब्सिडी ले रहे हैं वो अपनी ओर से पहल करें, यानी कि इस तरह का एक इन्वायरमेंट बनाने का प्रयास किया।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो मुझे इस बार का बजट लगता है, मुझे लगता है इस बार का बजट इकोनॉमी के ऊपर यानी कि पूंजीगत व्यय के बजाय राजस्व व्यय पर गवर्नमेंट ज़्यादा ध्यान देगी, ताकि जनता जो है यानी कि जो वोट बैंक है वो ज़्यादा प्रभावित हो। और मुझे नहीं लगता हालांकि एलपीजी को लेकर तो मैं ज़्यादा कि सिलेंडर को लेकर कोई छूट होने वाली है। हाँ, ये ज़रूर है कि कुछ सेक्टर में हमको देखने को मिल सकता है, जैसे हम लोग खाद्यान्न में बात कर सकते हैं या जो किचन के अंदर यूज़ होने वाली चीज़ें हैं, चाहे वो दाल चावल रोटी आटा सब की बात करें, उन सब में ज़रूर बात है कुछ ना कुछ गवर्नमेंट कम करेगी ताकि पब्लिक को एक हैप्पीनेस आ जाए।
हम्म।
और क्योंकि अगला जो बजट पेश होगा वो अगस्त में पेश होना है, तो वही एक आम बजट होगा, ये तो एक interim budget है।
हम्म।
तो यहाँ पर तीन चार महीने के लिए अगर कोई लोक लुभावन चीज़ें लाई जा सकती हैं।
हम्म, हम्म। तो क्या ये कहा जाए कि इस बजट में ज्यादा राहत नहीं मिलेगी? हो सकता है ऐसा?
नहीं, राहत तो मिलेगी, मैं कह रहा हूँ राहत इस बार मिलेगी, निश्चित रूप से राहत मिलेगी। राहत इसलिए दी जाएगी ताकि क्या हैप्पीनेस एक फील करा दी जाए कि सब अच्छा है, सब चंगा, हाँ सब चंगा सी, तो वो सब चंगा सी वाला कॉन्सेप्ट इस समय लगा दिया जाएगा
क्योंकि चुनाव भी नजदीक
लेकिन ये सब चंगासी तो तब पता चलेगा जब 11 बजे वित्त मंत्री nirmala sitharaman बजट पेश कर देंगी और उसके बाद ये समझ आएगा कि आखिर किस वर्ग को क्या मिला, किसके
पूरा पूरा।
बिल्कुल।
लिए कितना पैसा अलॉट किया गया, कितना बजट निर्धारित किया गया। ये चर्चा हम इसी तरह से जारी रखेंगे। एक बहुत छोटे से ब्रेक के लिए हमें रुकना पड़ रहा है, बने रहिए news India के साथ।
और ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। आज बजट पेश होना है और सभी को उम्मीदें सिर्फ ये कि इस बार की बजट में कुछ राहत जरूर होगी, क्योंकि चुनाव भी नजदीक है और इस बार महिलाओं को जिस तरह से प्राथमिकता मिल रही है, ऐसे में बजट में राहत की उम्मीद हर एक वर्ग कर रहा है। ठीक 11 बजे बजट पेश होना है, कैबिनेट की बैठक हुई और इसमें लगातार चर्चा चल रही है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस बैठक में शामिल हुए हैं और आज छठी बार केंद्रीय वित्त मंत्री nirmala sitharaman बजट पेश करेंगी और बजट में क्या राहत दी जाएगी और कितना हर वर्ग को राहत मिलेगी वो देखने वाली बजट हो। बजट पेश होने से पहले कैबिनेट की बैठक और बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद हैं। वित्त मंत्री ने बैठक में पेश किया बजट, जो बजट 11 बजे पेश किया जाएगा। आज वित्त मंत्री संसद में पेश करेंगी बजट, लेकिन उससे पहले कैबिनेट की बैठक और कैबिनेट की बैठक में बजट रखा गया है, उस पर विचार किया जाएगा। विचार विमर्श के बाद बजट को आम जनता के लिए साझा किया जाएगा।
देखिए बड़ी खबर आपको बताई जा रही है, 11 बजे बजट पेश किया जाना है। आज संसद में वित्त मंत्री बजट पेश करेंगी। अब से बस आधे घंटे का इंतजार और करना है और उसके बाद पता चलेगा कि वित्त मंत्री के पिटारे से क्या निकलता है इस देश के लिए। हर वर्ग को किस तरह से विकसित करने की बात कही जाती है, उस हिसाब से हर वर्ग को क्या दिया गया। और ये देखिए तस्वीरें आप लगातार देख सकते हैं। वित्त मंत्री nirmala sitharaman को महामहिम द्वारा खीर खिलाई गई और उनका मुंह मीठा कराया गया। और देखिए इंतजार जो है बस खत्म होता जा रहा है, बस आधे घंटे का इंतजार और उसके बाद अंतरिम बजट पेश किया जाएगा।
बिल्कुल
तस्वीरें जो है वो हम आपको दिखा रहे हैं आपसे बस कुछ देर पहले की, जिस दौरान मुलाकात हुई थी वित्त मंत्री nirmala sitharaman और महामहिम droupadimurmu की।
बिल्कुल। और देखिए, कहा जाता है किसी भी शुभ काम से पहले अगर आप मीठा चख ले और उसके बाद काम की शुरुआत हो तो वो काम न केवल खूबसूरत होता है बल्कि उसका परिणाम भी बहुत अच्छा रहता है। और जिस तरह से देश की राष्ट्रपति droupadimurmu ने वित्त मंत्री nirmala sitharaman को मीठा चखाया, इससे ये साफ जाहिर है कि एक महिला जब दूसरी महिला को मीठा चखा रही है तो इसका मतलब इस बार के बजट में महिलाओं को प्राथमिकता दी जाएगी। इस बार के बजट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से क्या प्लान्स है महिलाओं के लिए, क्या प्लान्स है युवाओं के लिए, किसानों के लिए और हर एक वर्ग के लिए, ये देखने वाली बात होगी।
पेश किया जाना है और इस बजट को लेकर इकोनॉमिक के जो एक्सपर्ट्स हैं उनका क्या कुछ कहना है कि ये बजट कैसा रहने वाला है। इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स की राय आपको सुनाते हैं।
सर, आईएमसी की तरफ से तो हमने ये उनसे मांग की है कि थोड़ी जो टैक्स की प्रोसेसेस है वो सिंप्लीफाई की जाए। And so that is how what we look at. Even if you simplify them, there will be a great relief along with any rationalization of slabs. जो डायरेक्ट टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है और ऑल्सो जो नॉन प्रॉफिट के लगे हुए टैक्स है, वो सब प्रोसेसेस और प्रोसीजर्स को सिंप्लीफाई किया जाए।
महिला क्षमता पे काफ़ी एम्फेसिस हो रहा है, काफ़ी महिलाएँ काम कर रही हैं, एंटरप्रेन्योरशिप कर रही हैं, तो गवर्नमेंट टैक्स रिबेट दे रहा है। और मेरे हिसाब से जो, अ, बिजनेसेस आ रही हैं विमेन एम्पावरमेंट को लेके, उन पे भी टैक्स रिलीफ होगा। और अभी आप जो बात कर रहे हैं महिलाओं का कंजम्पशन और स्पेंडिंग की हिसाब से, अ, गवर्नमेंट अगर आप देखेंगे ओवरऑल तो महिलाओं पे, अ, उनके वेलफेयर पे काफ़ी स्पेंड कर रहे हैं। तो उनका अगर वेलफेयर, अ, स्किलिंग, एजुकेशन और हेल्थ, अ, सब पे अगर आप ध्यान दें तो उन, अ, उनकी उन्नति होगी।
तो चलिए News India की खास पेशकश आप देख रहे हैं। बजट आधे घंटे बाद पेश होना है। हमारे साथ मेहमानों का एक बड़ा पैनल स्टूडियो में लगातार मौजूद है। कुछ नए मेहमान हमारे साथ जुड़े हैं, उनका तारुफ आपसे करा दें। हमारे साथ निपुण जी अभी बने हुए हैं जो कि आर्थिक मामलों के जानकार हैं। कर्नल गोपाल सिंह जी वीएसएम हैं, रक्षा क्षेत्र की तमाम जानकारियाँ ये हम तक पहुंचाएँगे। मनोरंजन मोहंती जी जो कि सीए हैं हमारे साथ मौजूद हैं। अश्विनी राणा जी अर्थशास्त्री हैं, ये भी हमारे साथ मौजूद हैं। मैं, अ, कर्नल साहब सबसे पहले आपके पास आना चाहूँगी, क्योंकि जब बात देश की रक्षा की होती है और खासकर उसके लिए जब बजट आवंटित होना हो तो आपको कितनी उम्मीदें इस बजट से है? क्योंकि देखिए मेक इन India पे हम काम तो कर रहे हैं और खासकर जब हम डिफेंस सेक्टर की बात करते हैं तो क्या लगता है उसके लिए कितना बजट अलॉट हो सकता है और कितनी उम्मीदें रक्षा क्षेत्र को है? क्योंकि अब स्थिति बदल गई है, पहले हम बाहर से खरीदते थे, अब हम बना भी रहे हैं और खरीद भी रहे हैं और बेच भी रहे हैं।
सभी को नमन वंदन प्रणाम, जय हिंद।
डिफेंस के लिए जो बजट का एलोकेशन की बात आप कह रही हैं, पिछले बार पाँच लाख चौवालीस या बयालीस हज़ार करोड़ का बजट था, वो अभी पाँच लाख चौरानवे करोड़ का हुआ था। हो सकता है तकरीबन बारह से चौदह परसेंट की बढ़ोतरी होती है हर बजट में। और मुझे उम्मीद है कि जिस प्रकार से हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर, चाहे नदर्न बॉर्डर पे हो, चाहे सियाचिन के और उस इलाके में लेह लद्दाख में हो, चाहे ईस्टर्न बॉर्डर पे हो, चाहे समुद्र के तटीय इलाके में हो, जिस प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर और मेक इन इंडिया का जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जो हमारे हथियार बनाए जा रहे हैं, जो बाहर से हम पहले खरीदते थे, पैसा तमाम हमारा बर्बाद होता था, अभी वो इंडिजिनियसली इस्तेमाल किया जा रहा है। तो उसके लिए हो सकता है कम से कम पंद्रह, तेरह, चौदह, पंद्रह परसेंट इंक्रीज बजट होने की संभावना लगती है, क्योंकि ये InterimBudget है, इसमें तो पुराना ही उसको आगे बढ़ाएंगे, कितना यानी सेट करेंगे, लेकिन जो फाइनल बजट जो आएगा जुलाई में, मुझे पूरी उम्मीद है कम से कम पंद्रह परसेंट से सोलह परसेंट इसमें बढ़ोतरी होने की संभावना है।
ठीक है, डॉक्टर मनोरंजन जी का रुख करना चाहूंगी। सर, जब हम बात करते हैं बजट की तो देखिए कई बार आपने भी जरूर सुना होगा, आप आम लोगों के बीच पहुंच जाइए तो लोगों का कई बार ये कहना होता है कि सरकार अमीरों को और अमीर कर रही है और गरीबों को और ज्यादा गरीब करने की कोशिश की जा रही है, और इस बीच अगर कोई पिसता है तो वो है मिडिल क्लास लोग। क्या वाकई ही सरकार की कोशिश यही रहती है या फिर सरकार अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती है कि देश का विकास हो लेकिन जन-जन का विकास पहली प्राथमिकता होनी चाहिए?
सबसे पहले तो आ, मैं आपको बजट के बारे में बताता हूँ कि बजट होता क्या है और उसमें इम्पोर्टेंस क्या होती है कि हमारा फिस्कल डेफिसिट जितना कम से कम होता है तो उतना हेल्दी बजट हमारा होता है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
और हर कंट्री अपना एनुअल बजट जब बनाती है तो ये सब middle class, lower class, upper class सबको देखते हुए ही बनाती है। <clears throat> अब हम कहेंगे अभी इस बार जो है ये छठा बजट है nirmala sitharaman जी का, इस गवर्नमेंट का भी, तो इसमें ये InterimBudget है क्योंकि अभी अप्रैल मई में इलेक्शन है, तो इसीलिए इस बजट से जो उम्मीद है वो हम उतना।
हम्म ठीक है सर, एक मिनट के लिए बस मैं आपको रोकना चाहूंगी प्लीज। हमारे साथ हमारी सहयोगी भावना भी जुड़ी हुई है। भावना, कुछ ही देर में बजट पेश किया जाएगा, बैठक चल रही है, बैठक में जो बजट है वो रख दिया गया है ताकि विचार विमर्श हो सके और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस बैठक में शामिल है। ताजा अपडेट दीजिए भावना, क्या आपको मेरी आवाज मिल पा रही है?
तो देखिए तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और इन तस्वीरों के जरिए आप साफ देख पाएंगे ये लाल लिफाफा बेहद खास, और इस लाल लिफाफे में है वो टैब जिसके जरिए पेपरलेस जो बजट है वो पेश करेंगी वित्त मंत्री nirmala sitharaman। और बजट पेश करने के साथ ही देखना ये होगा कि आखिर क्या इस पर विचार किया गया है और इस बार जो ये मुस्कुराते चेहरे हैं इससे आम जनता की मुस्कान और कितनी बढ़ेगी, आम जनता को क्या राहत मिलेगी, क्योंकि जब जब बात बजट की होती है तब ना केवल चिंता बढ़ जाती है बल्कि कंधे पर वो बोझ भी बढ़ जाता है जिसके तहत आम जनता को परेशानी होती है कि अब अगर महंगाई बढ़ी तो परेशानियां भी बढ़ने वाली हैं। लेकिन इंतजार सिर्फ उस बजट का जो ठीक 11 बजे पेश किया जाएगा। अब से 20 मिनट बाद बजट पेश कर दिया जाएगा। हालांकि बजट के दौरान लोगों को राहत की उम्मीद, अंतरिम बजट ये होगा और अंतिम बजट के साथ सरकार चुनाव को देखते हुए आखिर क्या फैसला लेगी, ये देखने वाली बात होगी।
बिल्कुल बहुत कम वक्त बचा है। इस बीच एक बड़ी खबर, बजट पेश होने से पहले कैबिनेट की बैठक हुई है। 10 बजे का ये समय था, वित्त मंत्री ने बैठक में बजट पेश किया है, यानी कैबिनेट की मंजूरी ली है।
हम्म
बैठक में बजट को मंजूरी मिल चुकी है। थोड़ी देर में वित्त मंत्री संसद में बजट पेश करेंगी और इसी के साथ और भी अहम इसलिए भी हो जाता है क्योंकि ये अंतरिम बजट है जो पेश किया जाना है मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का, ये अंतरिम बजट है।
बिल्कुल, तो देखिए वित्त मंत्री ने बैठक में बजट पेश कर दिया है। कैबिनेट की जो बैठक हुई है उसमें बजट पेश किया गया। बैठक में बजट को मंजूरी मिल गई है। थोड़ी देर में वित्त मंत्री संसद में पेश करेंगी बजट, क्योंकि कैबिनेट से मंजूरी मिल चुकी है और अब कुछ ही देर का समय बाकी है। सदन के पटल पर बजट रखा जाएगा। बजट में
चलिए एक बार फिर से चर्चा की शुरुआत करते हैं। मनोरंजन जी, आप अपना जवाब जो है वो पूरा कर सकते हैं।
हम्म
तो इसमें मैं ये बोल रहा था, ये interim budget है और interim budget में आ, ये हमारा इलेक्शन आने के कारण तो हो सकता है हमें बहुत सारे उम्मीदें जो है हमारा पूरा ना हो, लेकिन हमें इस बार जरूर कुछ सरप्राइज मिलेगा।
हम्म
और जो प्रधानमंत्री जी की जो आ, संकेत है उसमें जो अनुमान लगा रहे हैं इस बजट में कुछ ना कुछ महिलाओं के लिए ऐसे कुछ होगा जो थोड़ा सा इलेक्शन को नज़र रखते हुए भी होगा और महिला के सशक्ति सशक्तिकरण के लिए भी और सबको आंखें नज़र रखते हुए ये कोई ना कोई बेनिफिट मिलेगी। और उसके अलावा भी कुछ सरप्राइज हमें और भी मिल सकता है फार्मर के तरफ से भी। और बाकी अगर ओवरऑल बजट की बात करें जो पिछले वर्षों में अगर हमें देखना है तो इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा चार तीन चार सेक्टर ऐसा है, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हो, चाहे आपका रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर हो, तो ऐसे इन सेक्टरों में बहुत ज़्यादा एम्फासिस दिया गया है और कैपेक्स में काफ़ी अच्छी तरीक़ा से उपयोग किया गया है, जिसकी वजह से आप अगर देखें कि इंफ्रास्ट्रक्चर एक देश का रीढ़ का हड्डी होता है और उसमें इतना बढ़ चढ़ के हिस्सा पिछले वर्षों में लिया गया है।
हम्म हम्म हम्म।
आप देखेंगे कि 53,000 किलोमीटर अभी कंप्लीट हो चुका है नेशनल हाईवे और ये लगभग लगभग 99 परसेंट रूरल सेक्टर जो रोड्स है, कनेक्टिविटी है, वो हो चुका है।
हम्म।
तो इसकी वजह से जो इकोनॉमिक ग्रोथ है, जो हम अमृत काल में जो भारतवर्ष को देखना चाहते हैं और एक सस्टेनेबल गवर्नमेंट होने के कारण और ये जो कंटिन्यूअस ग्रोथ के तरफ जो विजन है, तो ये इसी वजह से इंडिया का ग्रोथ और हमारा।
और देखिए खासकर मनोरंजन जी, ये इसलिए भी जरूरी हो जाता है क्योंकि दो का हम लक्ष्य लेकर चल रहे हैं।
हम्म।
अश्विनी जी, एक सवाल मेरा आपसे है, क्योंकि देखिए जिस तरह मैंने जिक्र किया दो तक भारत को एक डेवलप्ड नेशन बनाना है, इसके लिए देखिए जिस तरह से कहा जा रहा है कि सात फीसदी की ग्रोथ रफ्तार जो है, यानी सालाना ग्रोथ जो है वो होनी जरूरी है। ऐसे में पर कैपिटा इनकम अगर हम इसका कैलकुलेट करें तो लगभग दो लाख आता है, लेकिन फिलहाल मौजूदा अगर हम स्थिति देखें तो इससे चौबीस सौ रुपए है। ऐसे में दो तक का जो हमारा लक्ष्य है, क्या लगता है कि उस जगह पर या उस ट्रैक पर भारत आगे बढ़ पाएगा?
देखिए, ये जो पर कैपिटल वाली जो स्टोरी है ना, या जो वो हमारे देश में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव या लागू नहीं होती। कारण क्या है कि संख्या बहुत है, जनसंख्या बहुत है छोटे देशों में और यहाँ की, और बहुत सी ऐसी अपर क्लास है जो कि ज़्यादा कमाते हैं और नीचे वाले कम कमाते हैं, तो इसलिए एवरेज तो ठीक है, लेकिन वो जो आपने चौबीस सौ वाली बात की, इसलिए उसके ऊपर हमें ध्यान ना, हमें ओवरऑल लोगों का डेवलपमेंट की बात जो है वो सोचनी है।
बिल्कुल।
इन कैलकुलेशन में या इन आंकड़ों में फंसेंगे तो हम ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं, अगर ओवरऑल डेवलपमेंट होगी तो उसका जो शेयर है, वो केक जो है वो सबको मिलेगा, चाहे वो कोई छोटा है चाहे बड़ा है। लेकिन इसलिए आंकड़ों में ना फंसकर ओवरऑल डेवलपमेंट की बात जो सरकार कर रही है और प्रधानमंत्री जी ने जो ज्ञान की बात की है, गरीब की भी, युवा की भी और महिला की भी और किसान की भी, तो सभी के लिए उन्होंने इसके ऊपर मेरे को लगता है इस बार जो है बजट में फोकस करने वाले हैं, तो उसमें निश्चित रूप से इकॉनमी बढ़ने वाली है आगे। और ये इंडिया की रिपोर्ट नहीं है, एम आई की भी रिपोर्ट, वर्ल्ड बैंक की भी, सभी का कहना है कि अनलेस अनलेस इस साल में वर्ल्ड में रिसेशन हो सकता है, लेकिन जो इंडिया की इकॉनमी है वो बूस्ट करेगी, वो आगे बढ़ती जाएगी।
हम्म। हाँ। ठीक है, यानी साफ तौर पर कह सकते हैं कि इंडियन इकोनॉमी जो है वो अब बूस्ट कर सकती है। हमारे साथ हमारे संवाददाता आनंद भी लगातार जुड़े हुए हैं, उनका रुख कर लेते हैं। आनंद, बजट को मंजूरी मिल गई है, कुछ ही देर में बजट पेश किया जाएगा। इसके अलावा अगर कोई ताजा अपडेट आपके पास है तो जरूर दीजिए।
जी बिल्कुल, अगर बात की जाए कैबिनेट बैठक की जो कि खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हो रही थी, वहां से बजट को पास कर दिया गया है और कुछ देर में nirmala sitharaman उस बैठक से निकलेंगी, वो सीधे पार्लियामेंट के लोकसभा की तरफ बढ़ेंगी और कुछ देर में ही लोकसभा में बजट को रखा जाएगा।
हम्म
स्पीकर ओम बिरला पहुंच चुके हैं संसद भवन में, तो तमाम चीजों को लेकर अब रूपरेखा धीरे धीरे आगे बढ़ती चली जा रही है और चंद मिनटों बाद ही बजट को दुनिया या कहे तमाम लोकसभा में रख दिया जाएगा, जिसके बाद स्थिति ज्यादा स्पष्ट हो पाएगी। जी
हम्म बिल्कुल। और देखिए जिस तरह से बजट को लेकर उम्मीदें हैं, क्या लगता है कि आज जो बजट पेश किया जाएगा, क्योंकि देखिए चारों ओर से तो एक ही आवाज आ रही है कि इस बार का बजट बेहद खास और काफी अच्छा लोगों के लिए रहने वाला है, लेकिन आपने जमीनी स्तर पर जाकर लोगों से बात की है, क्या लगता है इस बार का बजट वाकई लोगों की उम्मीदों पर खरा उतर पाएगा? आनंद।
जी बिल्कुल, अगर बात की जाए interim budget की तो मोदी सरकार का interim budget है सेकंड कार्यकाल का, लेकिन अगर बात की जाए इस बजट की तो ज्यादा कुछ देखने को उसमें लगता नहीं है जो मिलेगा, लेकिन जो बुनियाद है भारत की, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, उस पर आप देखेंगे पिछले कई साल से मोदी सरकार लगातार हैवी इन्वेस्टमेंट कर रहा है। अगर डिफेंस की बात की जाए तो आप खुद थोड़ी देर पहले बता रहे थे कि भारत बना रहा है और बेच भी रहा है जो पहले खरीदता था। और अगर बात की जाए रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज का, उस मिनिस्ट्रीज का लगातार फंड बढ़ाया जा रहा है, पोर्ट शिपिंग का फंड बढ़ाया जा रहा है, रूरल डेवलपमेंट का फंड बढ़ाया जा रहा है, मनरेगा, तमाम ऐसी चीजें हैं, विभाग है, और मनरेगा को लगातार फंड बढ़ाने का मकसद ये होता है कि इनमें इन्वेस्टमेंट किया जा सके जो भारत की रीढ़ की हड्डी बनती है।
हम्म
और यही कारण होता है कि जो इन्वेस्टमेंट बाहर से आता है वो इन तमाम चीजों को देखता है कि इसका बुनियादी, देश का बुनियादी ढांचा धीरे धीरे बदलने से लेकर तमाम चीजें देखने के बाद ही इन्वेस्टमेंट आता है और यही कारण है कि मोदी सरकार लगातार।
और उसी ढांचे को मजबूत करने की कोशिशें लगातार भारतीय जनता पार्टी जो है वो कर रही है, ऐसा उनका कहना है।
हम्म
मेहमान हमारे साथ बने हुए। निपुण जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी। अगर हम महिलाओं की बात कर ले तो आ, क्योंकि आ, मैं अगर अपने लिए कहूं तो मैं एक ऑफिस गोइंग वुमेन हूं, लेकिन अगर हम महिलाओं की बात कर ले तो क्या महिलाओं के लिए, क्योंकि प्रधानमंत्री कहते हैं कि ऐसा बजट होगा जो महिलाओं की अस्मिता को और ज्यादा मजबूत करेगा, तो क्या महिलाओं के लिए कुछ ऐसा स्पेसिफिक बजट आ सकता है? क्योंकि कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जो घर पर बच्चों को पालती हैं, कुछ ऐसी होती हैं जिन्हें फैमिली का ख्याल रखना होता है, जो बाहर नहीं जा सकती हैं, तो उन्हें मजबूत करने के लिए क्या कुछ स्पेसिफिक बजट अलॉट हो सकता है? क्योंकि महिलाएं अब सरकार बना रही हैं, ये तो सुनिश्चित हो चुका है।
बिल्कुल, देखिए आपने बिल्कुल सही बात कही, लास्ट वाली लाइन आपकी बिल्कुल प्रभावित वाली लाइन थी। और आप देखिए जिस प्रकार से मोदी सरकार ने पूरा फोकस महिलाओं पर किया है, तो मैं इसको लेकर बड़ा आश्वस्त हूँ कि महिलाओं के लिए इस बजट में भी जरूर कुछ ना कुछ होने वाला है, क्योंकि हम देखें दो तीन राज्यों में जो सरकार अभी रिसेंटली बनी है तो उसमें महिला मतदाताओं ने खूब भरकर वोट दिया है।
हम्म
तो इस बार बीजेपी इसको पूरा फोकस करेगी और उसी के लिए कोई ना कोई योजना लाएंगी। लेकिन जैसा आपने कहा कि जो एक हाउस मेकर है, यानी कि जो एक घर में रहने वाली जो गृहिणी है, उसको लेकर क्या हो सकता है? देखिए उसके जो मुद्दे हैं, उसके मुद्दे क्या हैं? उसका मुद्दा है कि उसको राशन, अच्छे से मिल जाए, ज़्यादा महंगा ना मिले, सस्ता मिल जाए, दूध के रेट में कुछ कमी हो जाए, इस तरह के जो यानी कि जो घरेलू खर्चे हैं उनमें कुछ कमी आए, और ताकि जा कि वो उसको क्या कहीं ना कहीं उसके फैमिली खर्चों में जो चल रहा है, मंथली जो खर्चा चल रहा है उसमें दो तीन हज़ार चार हज़ार कुछ उसकी बचत हो जाए। तो वहाँ पर देखना ये होगा कि सरकार किस प्रकार से किन किन वस्तुओं पे टैक्स कम करेगी, किन पर बढ़ाएगी, उसके बाद ही हम लोग एनालिसिस कर पाएंगे।
हम्म।
लेकिन यह फैक्ट है कि महिलाओं के लिए बड़ा पिटारे में कुछ ना कुछ खुलेगा, कुछ ना कुछ निकल कर आएगा।
हम्म। हम्म।
और जाहिर सी बात है जो हाउस मेकर्स हैं उनके ऊपर भी ज़्यादा फोकस होगा। जो एक वर्किंग वीमेन है उस पर इतना प्रभाव नहीं पड़ता है, लेकिन जो हाउस मेकर है वो ज़्यादा चीज़ों को क्या रहती है, संवेदनशीलता के साथ चीज़ों को देखती है।
हम्म। हम्म। हाँ।
वर्किंग वीमेन इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देती इन चीज़ों पर।
ठीक है डॉक्टर मनोरंजन जी, देखिए अगर हम पिछले बजट की बात कर ले तो जिस तरह से टैक्स स्लैब में बदलाव किया गया, जो राहत लोगों को दी गई, बहुत से लोग थे जो खुश थे, बहुत से लोग ऐसे भी थे जो नाखुश भी थे, लेकिन क्योंकि पिछले ही बजट में राहत दी गई है, अभी ज्यादा समय भी नहीं हुआ है, तो क्या इस अंतरिम बजट में टैक्स स्लैब की जो भूमिका है, जो रोल है, वो ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं रहने वाली? सरकार इस पर इतना गंभीर तरीके से विचार नहीं करने वाली, क्योंकि इसके बाद जो पूर्ण बजट है वो भी लाया जाएगा। तो क्या इस अंतरिम बजट में टैक्स स्लैब पर प्रभाव पड़ेगा?
बिल्कुल, अगर हम इलेक्शन को ध्यान में रखें और गवर्नमेंट, हर गवर्नमेंट चाहेगा कि ऐसे कुछ स्कीम लाए और ऐसे कुछ बेनिफिट दे, इनको कुछ ना कुछ अगले आने वाले इलेक्शन में लाभ हो। और ये मैं नहीं कहता कि ये फुल बजट तक ही जाएगा, InterimBudget में कुछ ना कुछ ये मध्यवित्त वर्ग के लिए कुछ ना कुछ टैक्स लाभ में कुछ चेंजेस होगी, प्लस कुछ डिडक्शन में भी कुछ आएगा, और ख़ास तौर से जो फीमेल के लिए, वुमेन के लिए कुछ ना कुछ आएगा। आप पिछले 26 जनवरी को भी आपने देख चुके हैं झलक, सारे के सारे हमारा जितने भी है कितना नारी शक्ति की हमने वहाँ पे दर्शाया। और आप कल भी प्रधानमंत्री जी की अगर भाषण सुने, उसमें भी इनका भी कहीं ना कहीं संकेत है कि नारी शक्ति को आगे बढ़ाना है, जो पिछले कई दशकों से चल रहा है, कोशिश कर रहे हैं, और आज वो उभर के आ गया हर सेक्टर में। तो इसीलिए हम उम्मीद कर सकते हैं कुछ ना कुछ स्पेशल स्कीम एक तो वुमेन के लिए आएगी और कुछ मध्यवित्त परिवार के लिए भी, मध्यवित्त वर्ग के लिए भी कुछ ना उम्मीद है।
बिल्कुल, मिडिल क्लास को भी उम्मीद है। मैं अश्विनी जी एक छोटा सा रिएक्शन आपसे लेना चाहूंगी। जब हम सरकार के एक्सपेंसेस की बात करते हैं, क्योंकि ये कहा जाता है कि एक्सपेंस ज्यादा है, इनकम कम है, लेकिन इसके बावजूद, अ, सब्सिडीज दी जाती है, तो इसे कैसे मैनेज किया जाता है कि एक्सपेंसेस तो हमारे ज्यादा है, इनकम हमारी कम है, लेकिन उसके बावजूद सब्सिडीज दी जा रही है?
कम है, बिल्कुल।
क्या है कि भाई सरकार को लोगों को कुछ राहत देनी है तो वो सब्सिडी के रूप में दें या कुल मिला के कुछ चीज़ों में कमी करें, रेट में कमी करें, तो सब्सिडी के रूप में उनको लगता है कि हमारे पॉकेट में, अब किसानों को सम्मान निधि मिल रही है तो उनको लगता है कि हमें एटलीस्ट छोटे किसानों को कुछ ना कुछ जो मिल रहा है, अब उसके लिए वो सरकार को लोन लेना पड़ता है, तो उस लोन को लेने के लिए सरकार जो डेफिसिट उसको कम करने के लिए अपना रेवेन्यू जो है उसको बढ़ाने की जरूरत है।
बिल्कुल।
और मुझे लगता है कि सरकार को इनकम टैक्स में जो नया और ओल्ड रिजीम है इसमें से कुछ बेटर जो अभी तक उन्होंने रिसर्च की होगी उसके आधार पर लाना, ताकि ज़्यादा अभी तक लोग आईटीआर भरने वाले ज़्यादा आए हैं, लेकिन और अभी आ सकते हैं, लोगों को इस प्रकार का एक सुविधा दी जाए कि वो अट्रैक्ट करें उनको।
हाँ। हाँ। एक बीच का रास्ता निकालना चाहिए। हम्म ठीक है, ठीक है अश्विनी जी, ठीक है अश्विनी जी। तो देखिए बजट पर महाकवरेज लगातार जारी है, लेकिन यहाँ वक्त छोट से ब्रेक का है। ब्रेक के बाद हम जल्द हाजिर होंगे।